हेलो बच्चों, आज हम क्लास ट्वेल्थ का जो differentiation डिस्कस कर रहे थे उसी की सीरीज में हम parametric form बताने जा रहे हैं। इसके पहले आपको differentiation क्या होता है वो बताया गया है। उसमें ट्रिग्नोमेट्रिकल function थे, त्रिकोणमितीय फलन थे, लॉगरिथमिक function थे, एक्सपोनेंशियल था जिसमें e to power x, a to power x था। इसके बाद उसमें प्रोडक्ट रूल बताया गया था, मल्टीप्लाई रूल बताया गया था, डिवीजन रूल बताया गया था, इसमें इम्प्लिसिट differentiation बताया गया था, पूरा मेथड हमने बताया है। ये सब आपने अगर पढ़ लिया होगा तो ये समझ में आएगा, ठीक है। देखो parametric का मतलब क्या होता है, पहले तो इसका मतलब समझ लीजिएगा। परामितीय प्राचलिक रूप या परामितीय रूप भी कहते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में कहते हैं parametric form. देखिए इसके पहले जब आपने पढ़ा तो आपने पढ़ा अगर y x का function है, x का function का मतलब होता है कि x के बदलने पर y बदलेगा, तो हम क्या करते थे कि dy by D x निकालते थे, change in y with respect to x, और इसी को हम पढ़ते थे differentiation of y with respect to x। अभी क्या हो रहा है कि parametric में y मान लिया किसी और का रिश्तेदार है, y t का रिश्तेदार है, t का function है, और x भी किसी और का रिश्तेदार है, x भी t का function है। तो अगर मैं y को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करता हूं तो आप कहेंगे भाई y तो x के टर्म में दिया नहीं हुआ है, और जब x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं और कोई function x के टर्म में नहीं होता तो हम कहते हैं वो कांस्टेंट है और उसकी वैल्यू क्या कर देते हैं, जीरो। लेकिन होएगा क्या कि जब t बदलेगा तो y बदलेगा, t बदलेगा तो x बदलेगा, मतलब t के बदलने पर x और y दोनों को बदलना है, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि y के बदलने पर x बदल रहा है। तो इनडायरेक्टली ये दोनों t के रिश्तेदार हैं, तो इनडायरेक्टली ये आपस में भी रिश्तेदार होंगे। अब हम y को किसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर, कर सकते हैं, t के रिस्पेक्ट में। तो पहले आप क्या निकालेंगे, dy by D T. इसके बाद x को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, इसको भी t के रिस्पेक्ट में करेंगे, dx by D T. और आपको निकालना है dy by D x, तो क्या करेंगे इसमें, dy by D t upon d x by d t. अगर इन देखें तो dt d cut जाएगा, ये dy by D x लिखा हुआ है, लेकिन हम पहले y t के पास जाएगा, t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट होगा, फिर x t के पास जाएगा और दोनों को डिवाइड कर देंगे। इसको कहते हैं parametric form. लिख करके नहीं आता है, उसमें आपको देख करके पहचाना पड़ेगा। उसमें क्या होगा कि y और x किसी और फॉर्म में दिया होगा और आपसे dy by D x पूछेंगे। इसको प्राचलिक रूप भी कहते हैं या परामितीय रूप भी कहते हैं। अब इसमें NCERT की अगली जो एक्सरसाइज है parametric की, वो एक्सरसाइज नंबर है 5.6, इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। 5.6 NCERT की है, क्लास 12, इसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए पहला क्वेश्चन देखिएगा, x is equal to two A T square और y is equal to A T to power four. तो आप क्या देख रहे हैं कि x भी t के टर्म में है और y भी t के टर्म में है, यानी दोनों किसके फंक्शन है, t के फंक्शन है। t के फंक्शन का मतलब होता है एक के बदलने पर, अगर किसी के बदलने पर, t के बदलने पर x पे कोई फर्क पड़े तो x t का फंक्शन है, ये मतलब हुआ। जैसे you are the function of your parents, आप अपने पेरेंट्स के फंक्शन है, अपने माता-पिता के फंक्शन है। अगर उनकी परिस्थिति बदलती है तो आपकी परिस्थिति बदलेगी, ठीक है। तो x को किसके रेस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, t के रेस्पेक्ट में। तो क्या लिखेंगे आप, डिफ्रेंशिएटिंग यानी अवकलन करने पर। देखिए चूंकि हिंदी वर्ड जो होते हैं, इंग्लिश का बहुत हल्का फुल्का चेंज है उसमें, टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में यूज करनी पड़ेगी, तो differentiation को अवकलन करते हैं। Differentiating equation 1 and 2 किसके रेस्पेक्ट में, with respect to t, t के रेस्पेक्ट में इसको हम डिफ्रेंशिएट करने जा रहे हैं। तो क्या होगा, dx by dt, मतलब d by dt of two A T square. देखो पहली बात differentiation क्लियर होना चाहिए। हम differentiation, implicit differentiation, logarithmic differentiation सबके लिंक दे देंगे, आपको उस एक्सरसाइज पर नहीं सर्च करना पड़ेगा। अगर ये एक्सरसाइज में आप पहुंच गए हैं तो आपको पहले की एक्सरसाइज क्लियर होनी चाहिए। तो इसमें टू ए तो बाहर हो गया और टी स्क्वायर का differentiation क्या होगा, टू टी, तो ये क्या आएगा, फोर ए टी। तो ये तो हो गया आपका d x by d t. अब आपको क्या करना पड़ेगा, y को t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिए, d by d t of y, y है a t to power four, a बाहर हो गया, टी टू पावर फोर का क्या होगा, फोर टी टू पावर थ्री, यानी four a t to power three. अब आपको निकालना क्या है, d y by d x, यानी d y by d t upon d x by d t. D y d t निकाल चुके हैं आप, four a t to power three, four a t to power three upon d x by d t निकाल चुके हैं आप, four a t, four a t, तो ये आपका टी स्क्वायर आंसर आएगा। तो this is d y by d x, इसको कहते हैं parametric form, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, समझ में आ गया होगा, कोई बहुत टफ नहीं है इसको, बस ये जो स्टेप है इसको आपको ध्यान रखना है कि किसके रेस्पेक्ट में इसको हम डिफ्रेंशिएट करें। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Second question, x is equal to a cos theta, x is equal to a cos theta और y is equal to b cos theta, y is equal to b cos theta. ये क्वेश्चन है। अब साफ साफ दिख रहा है, ये शायद b sin theta हो, गलत नोट किया हो कॉपी में, देख लीजिएगा। ये दोनों थीटा के फंक्शन है, तो आपको दोनों को किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, थीटा के रेस्पेक्ट में। Differentiating equation 1 and 2 with respect to theta, ये विद रेस्पेक्ट टू होता है थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो ये क्या हो जाएगा, dx by d theta, मतलब d by d theta किसका करना है, a cos theta का करना है। A बाहर हो गया और cos theta का differentiation माइनस साइन थीटा, तो माइनस यहां लगा दीजिएगा, ये हो गया साइन थीटा। एंड अब क्या निकालना है, dy by d theta, मतलब d by d theta of y, y is what, b cos theta, b बाहर हो गया, cos theta का differentiation minus sine theta, minus sine theta. अब आपको क्या निकालना है, सो जब हम dy by D x निकालेंगे तो ये होता है dy by d theta upon d x by d theta. ये क्या निकला है, minus b sine theta, minus b sine theta upon minus a sine theta, value क्या होगी, बी अपान ए। तो ये आपका निकलेगा dy by D x. एक सेकेंड, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है x is equal to sine t, x is equal to sine t and y is equal to cos two t, y is equal to cos two t. दोनों को देख के लग रहा होगा कि किसके फंक्शन है, ये t के फंक्शन है, तो दोनों को t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। Differentiating equation 1 and 2 with respect to t। देखिए जब dx by dt करेंगे, मतलब d by dt of x, x मतलब sin t, और sin t का differentiation क्या होता है, cos t।
and d y by d t करेंगे, मतलब d by d t of cos two t. इसका differentiation आपने पढ़ा है पहले एक्सरसाइज में, उसका डिस्क्रिप्शन में दे, लिंक दे रखा है, देख लीजिएगा अगर न मालूम हो। देखिए कॉस एक्स का differentiation होता है, कॉस टी का होता है, यहाँ टू टी है, तो हमने कहा था कि भाई टी की जगह कुछ भी हो उसको मन में टी मान लो, तो इसको पूरे को टी मान लिया। कॉस टी का minus sine t, minus sine t, यानी साइन टी मतलब टू टी, और टू टी का फिर करेंगे तो क्या आएगा, इंटू टू आएगा, तो minus two sine two t. अब आपको करना है d y by d x, तो d y by d t upon d x by d t. जब यहां वैल्यू रखेंगे हम उठा करके, d y by d t क्या निकला है, minus two sine two t, और d x by d t क्या निकला है, कॉस टी। अब आंसर को यहां नहीं छोड़ सकते क्योंकि साइन टू टी को भी ब्रेक किया जा सकता है, तो minus two sine two t क्या होता है, two sine t into cos t, sine two theta, two sine theta into cos theta upon cos t, तो कॉस टी कॉस टी कट जाएगा तो आएगा माइनस फोर साइन टी। तो ये आपका है क्वेश्चन नंबर थर्ड। फोर्थ देखिए, फोर्थ क्वेश्चन को पहले अपने आप लगाने की कोशिश करिए, वीडियो को पॉज कर दीजिए और उसे लगाइए, ना लगने की स्थिति में आप इसको देखेंगे। फोर्थ कह रहा है कि x is equal to four t and y is equal to four upon t, x is equal to four t and y is equal to four upon t। दोनों t के function है तो दोनों को t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। Differentiating equation 1 and 2 with respect to t, तो यहां क्या आएगा, dx by dt is equal to d by dt of four t, four बाहर हो जाएगा और t का differentiation 1 होता है, जैसे d by dx of x 1 होता है वैसे इसका भी 1 होगा। और जब dy by dt करेंगे आप, d by dt of four upon t, तो 4 बाहर हो गया। जरा ध्यान से समझिएगा, ये t inverse है, x to power n, n x to power n minus one, इसको करें क्या आएगा, 4 माइनस वन टी की power minus one minus one, यानी minus four t to power minus two. तो ये निकला d y by d t. Now जब d y by d x निकालेंगे तो आएगा d y by d t upon d x by d t. देखो d y by d t क्या निकला है, minus four t to power minus two, minus four t to power minus two, और ये क्या निकला है फोर, फोर कट जाएगा। तो इसका आंसर या तो यही रख दीजिएगा या minus one upon t square लिखा जा सकता है। ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है। फिफ्थ देखिए जरा, क्योंकि differentiation आप पढ़ चुके हैं इसलिए ज़्यादा इसमें बताने की जरूरत नहीं है, बस ये बताना है कि इसको किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया है। एक मिनट देखिए, ये फिफ्थ क्वेश्चन है, x is equal to cos theta minus cos two theta है और y is equal to sine theta minus sine two theta है। आप कहेंगे क्या इसका कोई और मेथड हो सकता है, अल्टरनेट मेथड? जी हाँ हो सकता है। देखिए दो तरीके इसके हैं, वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। दोनों इक्वेशन से कोई ऐसी आइडेंटिटी अप्लाई कर दीजिए कि थीटा यहां से गायब हो जाए, वो हो नहीं सकता, हो जाएगा बहुत टफ पड़ेगा, इसलिए मेथड वो नहीं लगेगा। यहां पर क्या करेंगे, differentiating equation 1 and 2 with respect to theta, दोनों को आप थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। तो ये आएगा dx by d theta is equal to d by d theta of cos theta minus cos two theta. जरा देखिए कॉस थीटा का differentiation माइनस साइन थीटा, अब डायरेक्ट लिखना पड़ेगा, अब इसमें पूरा एक्सप्लेनेशन नहीं लिखा जाएगा, माइनस। जब कॉस टू थीटा को करेंगे तो टू थीटा को आप मन में थीटा मानेंगे, कॉस का माइनस साइन होगा तो ये प्लस हो जाएगा साइन टू थीटा, और जब टू थीटा करेंगे क्या हो जाएगा इसका टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा minus sine theta plus two sine two theta. इसके बाद d y by d theta करते हैं, d y by d theta, d by d theta of sine theta minus sine two theta. Sine theta को डिफ्रेंशिएट करेंगे क्या आएगा, इसका आएगा कॉस थीटा माइनस, और साइन टू थीटा को तो आएगा टू कॉस टू थीटा। अब आपको d y by d x निकालना है। Now d y by d x is equal to क्या बताया गया था, इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, d y by d theta upon d x by d theta, d y by d theta upon d x by d theta, तो हो जाएगा cos theta minus two cos two theta upon ये हो जाएगा sine theta minus sine theta minus sine theta plus two sine two theta. क्योंकि फर्दर कैलकुलेशन करने से कोई फायदा नहीं है, इसमें कुछ हो सकता है कॉस टू थीटा को ब्रेक कर दीजिए तो कॉमन कुछ मिलेगा नहीं यहाँ पर, तो दिस इज योर आंसर। हाँ, यहाँ मिल सकता था अगर मैं साइन टू थीटा को ब्रेक कर दूं, two sine theta cos theta, तो साइन थीटा कॉमन होगा लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, इसलिए दिस इज योर आंसर। यहीं पर आंसर को आप छोड़ देंगे। ये फिफ्थ क्वेश्चन है। इसके बाद जरा सिक्स क्वेश्चन देखिएगा। Six question, x is equal to a, x is equal to a theta minus sine theta, theta minus sine theta और y is equal to a one plus cos theta. अब दोनों में दिख रहा होगा कि दोनों थीटा के फंक्शन है, तो दोनों से थीटा को गायब कर दीजिएगा तो वो हो नहीं सकता, तो दोनों को थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो। Differentiating equation one and two with respect to theta, तो ये क्या हो जाएगा, dx by d theta is equal to d by d theta of a बाहर कर दो, आएगा theta minus sine theta, a बाहर, थीटा का थीटा के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट वन होता है, जैसे x का x के रेस्पेक्ट में वन होता है, वन माइनस साइन थीटा का कॉस थीटा, और d y by d theta करिए तो आएगा d by d theta of a one plus cos theta, a बाहर हो गया, वन का जीरो और कॉस का माइनस साइन, तो ये हो जाएगा माइनस साइन थीटा। अब जरा समझिएगा, d y by d x निकालना है, अभी बताया हमने भाई d y by d theta upon d x by d theta कर दीजिएगा, दोनों को डिवाइड कर दो। ये क्या निकला है, minus a sine theta upon a one plus cos, one minus cos theta, one minus cos theta, ये कट जाएगा तो आएगा minus sine theta upon one minus cos theta. अब आप कहेंगे यहीं पे आंसर को छोड़ देते हैं, जी नहीं, देखिए चूंकि आप इंटर में हैं तो बहुत बेसिक से नहीं इसको उठाएंगे। One is the enemy of cos, cos का सबसे बड़ा दुश्मन वन होता है। कॉस का वो फार्मूला जो वन को काट दे, तो आपने कॉस टू थीटा के फार्मूले पढ़े होंगे। एक कॉस टू थीटा का फार्मूला होता है One minus two sine square theta और एक होता है two cos square theta minus one. इन दोनों में से जो यहां पर ऑपरेट हो सके, जो वन को काट दे। अगर अब आप कहेंगे साहब यहां तो थीटा है, यहां तो टू थीटा है, देखिए जब यहां टू थीटा है तो यहां थी-, टू थीटा का आधा हो गया। अगर यहां थीटा ले, ले लोगे तो यहां क्या हो जाएगा, एंगल का आधा। तो ये वाला फॉर्मूला यहां अप्लाई कर दीजिए। अब डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, one minus one minus two sine square theta by two. तो अब चूंकि थीटा बाई टू फैमिली हो गई तो साइन थीटा को ब्रेक करना पड़ेगा ना। तो हमारे पास एक फार्मूला होता है साइन टू थीटा का। क्या पढ़ाया आपने, two sine theta into cos theta, और यहां थीटा होगा तो यहां थीटा बाई टू हो जाएगा। तो ये हो जाएगा two sine theta by two into cos theta by two. अब इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लीजिएगा, नीचे का ब्रैकेट खोल दो तो ऊपर आएगा minus two sine theta by two into cos theta by two upon, नीचे जब खोलेंगे तो आएगा one minus one plus two sine square theta by two. देखो वन वन कट गया, अब ये गायब हो गया, इस टू से टू कट जाएगा, एक साइन से एक साइन कट जाएगा, तो आएगा minus cos theta by two upon sine theta by two is equal to minus cot theta by two. तो ये आपका आंसर आएगा। इसी फॉर्म में लिखना पड़ेगा आपको, ऐसा नहीं कि वहीं पे छोड़ देंगे तो काम चलेगा, नहीं चलेगा। जब भी वन के साथ कॉस आएगा ध्यान रखिएगा, चाहे वन प्लस कॉस थीटा हो चाहे वन माइनस कॉस थीटा हो, वो कॉस थीटा का फार्मूला जो वन को कैंसिल कर दे उसको आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अब एट्थ क्वेश्चन देखिए, एट्थ क्वेश्चन देखिएगा। अब आप समझ रहे होंगे कि सेवेंथ क्वेश्चन तो भाई साहब गायब कर दिए, सबसे टफ क्वेश्चन है। जी नहीं, उस वीडियो को सबसे लास्ट में उसको बताऊंगा क्योंकि वो लेंदी बहुत है, इसलिए एट्थ देखिए पहले। X is equal to a cos t, a cos t plus log tan t by two, log tan t by two, और y is equal to है a sin t। तो दोनों किसके function है, दिख रहे हैं भाई, दोनों t के function है। तो पहले दोनों को t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, differentiating with respect to t। देखिए dx by dt, जरा सावधान, a, देखिए इसमें लिखेंगे आप, इसमें स्टेप शो करेंगे हम, d by dt of cos t plus d by dt of log tan t by 2।
A cos t का differentiation minus sine t, minus sine t. यहां पे आइए जरा, देखो हमारे पास फार्मूला लॉग एक्स का होता है, लॉग एक्स हमने बताया है कि भाई ज-, अगर लॉग एक्स है, एक्स की जगह कुछ और आता है तो कुछ और को मन में आप एक्स मान लेते हैं। इस tan t by two को मन में आप एक्स मानो तो लॉग एक्स का क्या होता है, वन अपान एक्स, तो इसका हो जाएगा one upon tan t by two. अब डायरेक्ट कर दीजिएगा। अब को-, अब इसको फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे, जब tan t by two को करेंगे तो tan x होता है, इस t by two को हमने x माना, tan x का sec square x होता है तो sec square t by two. अब चूंकि sec square x होता है, x जगह t by two आया है, t by two को फिर डिफ्रेंशिएट करो तो ये वन बाई टू हो जाएगा। ये आपका होगा स्टेप। अगर केवल ये differentiation आएगा तब तो हर स्टेप को शो करना पड़ेगा। चेन रूल हमने बताई है पहली एक्सरसाइज में, जहां पर कंसेप्ट बताया गया था इसका, लेकिन चूंकि ये कंसेप्ट किसी और का है इसलिए डायरेक्ट यहां पर डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अब इसको साइन कॉस में चेंज करके कुछ इसको देखो क्या लिखा हुआ है। देखिए ए ये हो गया minus sine t plus tan होता है साइन अपान कॉस, यानी ये नीचे आएगा साइन टी बाई टू और ऊपर हो जाएगा cos t by two. Sec square cos का उल्टा होता है तो one upon cos square t by two और इंटू वन बाई टू, ये लिख सकते हैं आप। अब अगर ध्यान से देखें ये dx by dt निकल रहा है is equal to ए, ये माइनस साइन टी लिखा रहने दो, प्लस एक कॉस से एक कॉस कट जाएगा, ये बचेगा two sine t by two cos t by two, two one upon two sine t by two cos t by two. अभी बताया गया है two sine theta by two cos theta by two, ये साइन थीटा का फॉर्मूला है, तो ये आपका साइन टी लिखा हुआ है टी बाई टू, तो ये हो जाएगा a minus sine t plus one upon sine t. अब आप कहेंगे भाई वन अपान साइन टी को कॉसेक कर दें, जी नहीं, मत करिए, कैलकुलेशन नहीं हो पाएगा। हम साइन टी एलसीएम ले लेते हैं, तो आएगा a minus sine square t plus one upon sine t. जरा न्यूमरेटर को ध्यान से देखिएगा, ये एक आइडेंटिटी लिखी हुई है, थोड़ा उल्टा लिखी हुई है। One minus sine square theta is equal to cos square theta होता है, तो ये आ जाएगा ए, ये है cos square t upon sine t. फिलहाल इसको यहीं पर छोड़ते हैं। अब आते हैं हम y को t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, and d y by d t, d y by d t, d by d t of a sine t, a sine t, a sine t का differentiation क्या हो जाएगा कॉस टी। अब डी वाई डी एक्स निकाल लो, तो जब d y by d x हम निकालेंगे D y by d x, तो क्या होगा, d y by d t upon d x by d t. जब वैल्यू यहां पुट करेंगे तो d y by d t की वैल्यू क्या आई है, a cos t, a cos t, और d x by d t की वैल्यू क्या आई है, देखिए नीचे आएगा ए कॉस स्क्वायर टी और अपान जो साइन टी है वो ऊपर चला जाएगा। ये कॉस से कॉस कट गया, ए से ए कट गया, ये ऊपर साइन अपान कॉस, ये टेन टी आंसर आ जाएगा। तो ये आपका इसका आंसर हुआ एट्थ क्वेश्चन। अब जरा नाइन्थ देखिए, नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, x is equal to a sec theta और y is equal to b tan theta. देखिए दोनों थीटा के फंक्शन है, तो आप जानते हैं कि parametric form है, तो इसको थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, differentiating with respect to theta. तो देखिए dx by d theta is equal to a बाहर कर दो, d by d theta of sec theta, a sec theta का differentiation क्या होता है, sec theta into tan theta, sec theta into tan theta, and d y by d theta करिएगा, d by d theta b बाहर कर दो into tan theta b, tan theta क्या क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। नाउ अब आपको क्या निकालना है, d y by d x, यानी d y by d theta upon d x by d theta. तो ये क्या आएगा, b sec square theta upon a sec theta into tan theta. ये एक से कट जाएगा तो आएगा b sec theta upon a tan theta. देखो आंसर को यहीं छोड़ सकते हैं आप, लेकिन यहां पर अगर कुछ चेंज करते हैं तो कुछ कैंसिलेशन हो सकता है। देखिए ध्यान से, होगा नहीं होगा मुझको नहीं मालूम। सेक थीटा को वन अपान कॉस थीटा ले सकते हैं, वन अपान कॉस थीटा, और टेन को साइन अपान कॉस ले सकते हैं। ये ए है अपान में, तो ये आएगा साइन थीटा और अपान जो है ऊपर जाएगा कॉस थीटा। एक कॉस से कॉस कट गया, b upon a sine theta, और साइन को ले सकते हो ऊपर b upon a cosec theta. अब ये डिपेंड करता है कि आपका जो आंसर है वो किस फॉर्मेट में लिखा हुआ है। अब जरा टेंथ क्वेश्चन देखिएगा।
टेंथ क्वेश्चन देखिए क्या है, x is equal to a cos theta, a cos theta plus theta sine theta and y is equal to a sine theta, a sine theta minus theta cos theta. दोनों किसके function है? थीटा के function है। तो differentiating equation 1 and 2, language सबकी सेम रहेगी, विद रिस्पेक्ट टू थीटा। हिंदी में क्या लिखेंगे? समीकरण 1 और 2 को थीटा के सापेक्ष अवकलन करने पर। देखिए ध्यान से, हमको निकालना है dx by d theta, a बाहर कर दो। अब जरा सावधान, यहां लिखेंगे d by d theta of cos theta plus d by d theta of theta sine theta. देखिए कॉस थीटा का differentiation क्या होता है? Minus sine theta. यहां पर दो function है, एक थीटा है और एक साइन थीटा है, दोनों को मल्टीप्लाई में लिखे हुए दोनों, तो प्रोडक्ट लगेगा। क्या होगा? First function theta, sine theta का differentiation cos theta plus second function sine theta और थीटा का 1। तो इसको खोलेंगे आप तो minus sign plus sign cut जाएगा, तो ये क्या आएगा? A into theta cos theta. ये क्या निकला? Dx by d theta. ये थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, ठीक है। अब dy by d theta करिए, ए बाहर हो गया, यहां आएगा आपका d by d theta of sine theta, d by d theta of sine theta minus d by d theta of theta cos theta. A देखिए साइन थीटा का differentiation कॉस थीटा माइनस, यहां पर function मल्टीप्लाई रूल लगेगा, लेकिन चूंकि माइनस बाहर आपको चेस करेगा बार बार, तो आप यहां ब्रैकेट लगा दीजिएगा। क्या होगा? फर्स्ट function थीटा, कॉस का differentiation माइनस साइन थीटा, ये प्रोडक्ट रूल होता है, plus second function cos theta और थीटा का 1 हो जाएगा। अब ब्रैकेट को खोल दीजिए तो आएगा ए, ये वाला ब्रैकेट करली वाला, a cos theta minus minus plus theta sine theta minus cos theta, ये कट जाएगा तो आएगा ए थीटा sine theta. ये क्या निकला, d y by d theta. अब आपको क्या निकालना है, now d y by d x निकालना है आपको। तो क्या रूल होता है, d y by d theta upon d x by d theta. ये क्या निकला है, a theta, a theta sine theta upon, और ये क्या निकला है, a theta cos theta, a theta cos theta. तो ये आएगा टेन थीटा, क्योंकि ए थीटा कट जाएगा। तो this is the question number tenth. बहुत ध्यान से करिएगा क्योंकि differentiation हमने बताया है ये कैलकुलस है, it is very easy, लेकिन जरा सा भी अगर आपको मोड़ ले गई तो फिर आप इसको हिला नहीं सकते। वैसे ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट लेकर के इसको करिएगा। अब देखिए एलेवेंथ क्वेश्चन, देखिए एलेवेंथ क्वेश्चन क्या है, इसमें दिया है x is equal to under root a to power sine inverse t, a to power sine inverse t, और y दिया है under root a to power cos inverse t, a to power है ये, यानी ये आपका इस प्रकार से लिखिएगा ज़्यादा बेहतर रहेगा, a to power sine inverse t का अंडर रूट, और ये है a to power cos inverse t का अंडर रूट। ये पहला है, ये दूसरा है। और कह रहे हैं d y by d x is equal to minus y upon x निकालिए। तो वो बात की बात है, पहले इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, क्योंकि दोनों किसके फंक्शन है, टी के हैं। डिफ्रेंशिएटिंग, अच्छा एक सेकेंड और देखिए रूट की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा इसको अमेंड कर लेते हैं। ये जो अंडर रूट का मतलब क्या होता है, होल पावर वन अपान टू। तो एक्चुअली में लिखा क्या है ये, a sine inverse t whole to power half. वैसे तो हमने जब, अ, होल पावर में differentiation पढ़ा है तो हमने कहा भाई ये पूरी चीज एक्स मान लेंगे और एक्स टू पावर एन का फॉर्मूला लगाएंगे, लेकिन हमारे पास, अ, पावर का रूल होता है कि पावर पावर का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो इस केस में हम चाहें तो a to power one upon two sine inverse t लिख सकते हैं, तो हम यही लिख देंगे थोड़ा इजी करने के लिए, काहे को होल पावर लिखे और डिफ्रेंशिएट करें उसको। और इसको हम a to power one upon two cos inverse t लिख सकते हैं, ये इक्वेशन टू है। अब दोनों को टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating equation one and two with respect to t.
देखिए ध्यान से, dx by d t is equal to d by d t of a to power half sine inverse t. देखिए ध्यान से, हम ये टी का function है पावर में, ए टू पावर एक्स का फार्मूला होता है, बेस में कांस्टेंट हो और पावर में function हो, ये हम पढ़ चुके हैं। आपने पढ़ा है कि भाई अगर d by d x of a to power x हो तो ये होता है a to power x log a to base e, ये आपने पढ़ा है। तो इसको मन में हमने एक्स मान लिया, क्या फॉर्मूला होगा इसका, ए टू पावर, आगे लिख देते हैं a to power x, x बोले तो one upon two sine inverse t into log a to base e. अब हमने इस पूरी चीज को मन में एक्स माना और एक्स मान के डिफ्रेंशिएट किया, ये तो एक्स थे नहीं, तो अब क्या करेंगे, इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट कर देते हैं d by d t of half sine inverse t. क्या आएगी वैल्यू, देखिए a to power half sine inverse t into log a to base e, ये हाफ जो है ना इसको बाहर कर दो, साइन इनवर्स टी का differentiation one upon under root one minus x square, इसको मत छेड़िए, इसको यही क्वेश्चन वन डाल दीजिए उठा करके, ठीक है। अब जरा y को डिफ्रेंशिएट करते हैं, d y by d t, d y by d t, d by d t of a to power half cos inverse t. वही बात, इस पूरे को आपने मन में एक्स माना, क्या होगा, a to power half cos inverse t into log a to base e, फिर इसको फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन अपान टू बाहर, और कॉस इनवर्स का होता है minus one upon under root one minus t square. ये यहां पर भी टी स्क्वायर होगा, ये एक्स लिख गए हम, ये टी स्क्वायर है क्योंकि टी का function है, तो ये हो जाएगा आपका minus minus a to power half cos inverse t into log a to base e into, ये वन अपान टू अलग कर दो, one upon under root one minus t square. अब जरा देखिए, आपको d y by d x निकालना है, दोनों को डिवाइड कर दीजिए उठा करके, तो जब d y by d x करोगे, d y by d x formula क्या बताया गया, d y by d t upon d x by d t. देखिए ध्यान से, जब डिवाइड करोगे तो हाफ हाफ कट जाएगा, लॉग ए लॉग ए कट जाएगा, ये one upon root one minus t square cut जाएगा, यहां बचेगा minus a to power half cos inverse t, और यहां बचेगा a to power half sine inverse t, और अभी पढ़ चुके हैं ये y है और ये x है, तो यही आपको प्रूफ करना था। तो दिस इज इलेवेंथ क्वेश्चन। अब जरा जिसको कि कॉम्प्लिकेटेड माना जाता है, ये है कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, क्योंकि आंसर को छोटा ला, लाने के लिए, अगर आंसर लाना है तब तो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये सेवेंथ क्वेश्चन मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, हम हर स्टेप को शो करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा टफ तो नहीं कहेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी लगी हुई है इसलिए थोड़ा टफ पड़ जाता है ये। यहां कुछ फार्मूले लिखने पड़ेंगे, पहले हम समझ लेते हैं। देखो three sine theta minus four sine cube theta, ये साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला होता है, और four cos cube theta, four cos cube theta minus three cos theta, ये आपका कॉस थ्री थीटा होता है। ये फार्मूले याद कर रखिएगा, अभी हम रब कर देंगे, इन्हें यूज करना पड़ेगा। देखिए यहाँ फंक्शन क्या है, x की वैल्यू लिखी हुई है, सेवेंथ क्वेश्चन था, सावधान होकर करिएगा। x is equal to sine cube t upon under root cos two t. पहले इसको t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देते हैं और जो रिजल्ट आता है लिख देते हैं। देखिए जब इसको t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे, पहले आप करिएगा, तब तक हम जरा इसकी पेट पूजा कर दें। यहां डिवीजन रूल लगेगा। फॉर्मूला क्या होता है, डिनोमिनेटर यानी under root cos two t into d by d t of numerator. देखो यहां differentiation हम डायरेक्ट करेंगे, यहां नहीं चलेगा कि वो टी मानो चेन रूल लगाओ, वो बताया जा चुका है। Minus numerator into d by d t of under root cos two t upon denominator का होल स्क्वायर करोगे तो भाई इसका रूट हट जाएगा, यह आएगा कॉस टू टी। जरा सावधान, देखिए under root cos two t लिखा रहने दीजिए, under root cos two t into, देखो ये साइन क्यूब टी का मतलब क्या होता है, sine t whole to power three, और यानी ये क्या लिखा है, sine t whole to power three. और हमने बताया जब भी होल पावर होगी इसको मन में एक्स मानेंगे, एक्स पावर थ्री का थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, यानी इसका आएगा थ्री साइन स्क्वायर टी, और साइन टी का फिर करेंगे तो आएगा कॉस टी, समझ में आ गया होगा। माइनस साइन क्यूब टी लिखा रहने दो, देखो इसका मतलब होल टू पावर हाफ, यानी ये लिखा है cos two t whole to power half. आपने इसको मन में एक्स माना तो क्या आएगा, half x power minus half, यानी आएगा half cos two t की पावर माइनस हाफ, फिर कॉस टू टी करेंगे तो क्या आएगा माइनस साइन टू टी, और टू टी का फिर करेंगे तो क्या आएगा टू आएगा, होल अपान ये लिखा है कॉस टू टी। अब जरा देखिए ये टू से टू कट गया, बहुत सावधानी से कैलकुलेशन करिएगा। ऐसा करते हैं कॉस टू टी जो लफड़ा कर रहा है ना, इसको बाहर लिख दीजिए, बार बार अपान बहुत बड़ी लाइन खींचनी पड़ रही है। यहां देखिए ये आप लिखा रहने दो ऐसे ही, under root cos two t into three sine square t into cos t. देखो ये माइनस है, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये साइन क्यूब टी है और ये साइन टू टी है, इसको लिख सकते हैं two sine t into cos t. अच्छा ये माइनस हाफ है तो ये नीचे आके अंडर रूट हो जाएगा कॉस टू टी। ये थोड़ा कैलकुलेशन लंबी है बस, और कुछ नहीं है, वो ध्यान से इसको करिएगा। देखिए जब इसमें under root cos two t LCM लोगे तो यहां हो जाएगा, रूट हट जाएगा और ये अपान वाली चीज इसके साथ आ जाएगी। ये कॉस टू टी पावर वन है, ये कॉस टू टी पावर हाफ है, तो बाहर क्या आ जाएगा one upon cos two t की पावर थ्री बाई टू। इसको फिलहाल हम बाहर लिखे दे रहे हैं cos two t to power three by two. अंदर क्या बचेगा देखिए, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ हुआ है तो ये बन जाएगा cos two t into three sine square t into cos t plus sine cube t, score up करना पड़ेगा पूरा, साइन क्यूब टी, अच्छा साइन पावर फोर हो जाएगा तो two sine power four t into cos t. ठीक है, इसमें कुछ कॉमन दिख रहा है आपको, एक तो साइन टू पावर, देखिए एक तो कॉस टी कॉमन है और एक साइन स्क्वायर कॉमन है, तो अगले स्टेप में क्या करेंगे आप, कॉस टी कॉमन ले लीजिएगा into sine square t common ले लीजिएगा और नीचे जो लिखा है cos two t to power three by two लिखा रहने दीजिए। यहां क्या बचेगा, यहां बचेगा three cos two t plus two sine square t. इसको अभी आप छेड़िएगा ना, यहीं रख दीजिएगा। ये निकला है dx by D T, इसको अलग कहीं नोट के लिए दे रहे हैं हम, ये dx by D T लिखा हुआ है। अब जरा देखिएगा dy by D t, यानी जो dx by D T है इसको हम कहीं लिखे दे रहे हैं, यहां लिखे दे रहे हैं, dx by D T निकल के आया है कितना, cos t into sine square t upon cos two t to power three by two in bracket three cos two t plus two sine square t. वहाँ कैलकुलेट कर लीजिएगा, कहीं कोई गलती ना हो रही हो, वैसे हो नहीं रही है। अब जरा y का फंक्शन उठाते हैं और y का फंक्शन है इतना ही बड़ा differentiation उसका होगा। देखिए y उठाइए, y is equal to क्या है, cos cube t, y है cos cube t upon under root cos two t, under root cos two t. फिर डी वाई डी टी करिए, अब डायरेक्ट लिख रहे हैं हम डिनोमिनेटर यानी हर under root cos two t. जब कॉस क्यूब टी का करें कितना आएगा, थ्री कॉस स्क्वायर टी आएगा, और कॉस टी का माइनस साइन टी, तो माइनस यहां लगा दें, ये साइन टी हो जाएगा, माइनस कॉस क्यूब टी लिखा दीजिएगा। ये under root cos two t करेंगे तो कितना आएगा, वन अपान टू, अब डायरेक्ट लिख रहे हैं इसमें one upon two under root cos two t, और कॉस टू टी का माइनस साइन टू टी और टू टी का टू, और अपान ये पूरा आया न्यूमरेटर, और अपान जब इसका होल स्क्वायर करोगे तो ये रूट हट जाएगा, ये कॉस टू टी आ जाएगा। ठीक है, ये हम फिलहाल ये टू टू कट गया, कॉस टू टी एलसीएम लोगे तो यहाँ कॉस टू टी हट जाएगा और ये अपान में आएगा। इसकी पावर कितनी है वन, इसकी पावर कितनी हाफ, पावर थ्री बाई टू हो जाएगी। तो ऐसा करते हैं इसको बाहर कर देते हैं, कॉस टू टी की पावर थ्री बाई टू। अब देखो यहाँ क्या आएगा, ये इसका रूट हटा देगा तो आएगा minus cos two t into three cos square t into sine t, minus ये है और माइनस हो जाएगा प्लस कॉस क्यूब टी, और साइन टू टी को लिखेंगे two sine t into cos t. ये अपान में जो लिखा है यहां पर लिख दिया है हमने, तो आएगा one upon cos two t to power three by two. देखिए यहां से कॉमन क्या दिख रहा है, थ्री कॉमन दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। कॉस स्क्वायर टी कॉमन दिख रहा है, जी हाँ, और साइन टी कॉमन दिख रहा है। तो हमने यहां से कॉस स्क्वायर टी कॉमन ले लिया और into cos square t common ले लिया, इंटू साइन टी कॉमन ले लिया। यहां क्या बचेगा, यहां बचेगा माइनस का थ्री कॉस टू टी और यहां बचेगा प्लस का टू कॉस स्क्वायर टी। ये आपका d y by d t आया, वो आपका d x by d t आया है। अब हम निकालने जा रहे हैं d y by d x.
D y by d x देखिए कैसे निकलेगा। वैसे तो कुछ भी आप अपान में लिख दीजिएगा, जो आंसर फाइनल आए लिख दीजिए, लेकिन यहाँ थोड़ा मैथमेटिकल चूंकि ट्रिग्नोमेट्री है, कुछ ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटी लगानी पड़ेगी। तो जब हम d y by d x निकालेंगे तो आएगा d y by d t upon d x by d t. जरा सावधान, जब d y by d t लिखोगे अपान में तो ये चीज तो कट जाएगी दोनों की, ये आएगा यहां पर cos square t into sine t in bracket minus three cos two t plus two cos square t upon, ये जब d x by d t करोगे तो आएगा cos t into sine square t in bracket three cos two t plus two sine square t. अब जरा देखिएगा, कॉस टू टी के अभी थोड़ी देर पहले हमने फॉर्मूले बताए हैं, जहां पर वन को कैंसिल करना था, यहां पर कॉस स्क्वायर टी आया हुआ है, तो कॉस टू टी का वो फॉर्मूला जो कॉस स्क्वायर के टर्म में है, और यहां पर कॉस टू टी का वो फॉर्मूला जो साइन स्क्वायर के टर्म में है। एक कॉस से एक कॉस कट गया, एक साइन से एक साइन कट गया, ऊपर बचा कॉस टी। यहां देखिए minus three cos two t का फॉर्मूला क्या लगेगा, two cos square t minus one, ये हो गया, और plus two cos square t whole upon नीचे क्या बचेगा साइन टी, और ये आपका कॉस टू टी लगाएंगे तो क्या लगाएंगे formula, one minus two sine square t plus two sine square t. यानी यहां पर चूंकि कॉस स्क्वायर था इसलिए कॉस टू टी का फॉर्मूला हमने लगाया कॉस के टर्म में, और यहां पर साइन स्क्वायर है इसलिए हमने साइन के टर्म में लगाया। अब जरा ब्रैकेट खोल दीजिएगा ऊपर, कॉस टी, ब्रैकेट खोलेंगे तो क्या आएगा, माइनस का six cos square t plus का थ्री और प्लस का two cos square t whole upon यह है साइन टी, इसको खोलिएगा three minus six sine square t plus two sine square t. अब जरा इसको कैलकुलेट करिएगा थोड़ा बहुत, ये ऊपर है कॉस टी, अंदर क्या बचेगा, थ्री प्लस का है three minus four cos square t और अपान में है साइन टी, ब्रैकेट में क्या है Three minus four sine square t, minus four sine square t, जरा कॉस टी को अंदर ले जाइएगा, three cos t minus four cos cube t upon three sine t minus four sine cube t. जब इस क्वेश्चन को स्टार्ट कर रहे थे तो हमने कॉस थ्री एक्स और साइन थ्री एक्स के फॉर्मूले बताए थे। ये साइन थ्री एक्स लिखा है लेकिन ये नहीं लिखा है, माइनस का लेना पड़ेगा। तो ये आपका हो गया minus cos three t upon sine three t is equal to minus cot three t. इसीलिए इस फॉर्म, इस क्वेश्चन को हमने बाद में रखा था। तो this is your question, this is your exercise, do by yourself. Okay, next video में नेक्स्ट एक्सरसाइज। Thank you.